हलो मैं हूँ आपके साथ दिव्या सल्मान खान और उनके जीजा आयुश शर्मा की फिल्म अंतिम दो फाइनल ट्रोथ फाइनली सेटर्स में रिलीज हो गई है इस फिल्म का सल्मान के फैंस बड़ी ही बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे लेकिन फिल्म के रिलीज होते ही ट्विटर पाइप बाइकॉट अंतिम ट्रेंट कर रहा है ऐसा क्यों हो रहा है इसके पीछे कई वज़ा है अलग-अलग वज़हों के चलते सल्मान को लोग ट्रोल कर रहे हैं सबसे पहली वज़ा है आज के दिन फिल्म को रिलीज करना ये सभी जानते हैं कि आज के दिन यानि 26 नवंबर को साल 2011 मुंबई पर टेरर टैक हुआ था जिसमें कई मासूम बेगुनाह लोग ये जान चली गई थी इस मामले पर तब सल्मान खान ने एक बयान भी दिया था जिसके बाद वो विवादों में फस गए थे सल्मान में इस हमले पर अपनी पृतिक्रिया देते हुए कहा था कि सब लोग जानते हैं कि मुंबई हमले के पीछे पाक सरकार नहीं थी बलकि ये आतंकी हमला था और उन सबसे ज्यादा एहम ये है कि हमारी सुरक्षा वेवस्ता नाकाम साबित हुए और उनमें से कई हमले भारत में हुए हैं लेकिन उनके पीछे पाकिस्तान नहीं था उन हमलों के जिम्मेदार भारत में ही थे अब सल्मान के इसी पुराने बयान को लेकर ही लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इन्होंने आतंकियों का सपोर्ट कर भारत की सुरक्षा ववस्ता को इसके लिए ब्लेम किया एक अतुल सिंग नाम के यूजर ने सल्मान की फिल्म अन्तिम को बयकॉट करने की मांग करते हुए लिखा तोडेय ओन 26.11 मुंबई टैरोर अटैक हापने अन मुंबई 1000-plus innocent got killed but Salman Khan openly came in support of those terrorists and put entire blame on Indian's intelligence. Do you still watch movies of criminals? बाइकॉट अन्तिम वही निकता नाम की एक यूजर ने लिखा We have to make this movie as Salman Khan last movie of his career. बाइकॉट अन्तिम इसके अलावा एक और यूजर ने लिखा from giving clean chit to those Pakistani terrorists and blaming only Indian intelligence for Mumbai attack to backing Pakistani actors in Bollywood. This man always had a soft corner toward Paak. Is not this reason enough for us to bai-kaw-dantim? वही एक और यूजर ने लिखा Who is Salman to decide that Pakistan was not behind Mumbai attack? Bhaijaan should be shameful for insulting our murderous and civilians who lost their lives in this 26-11 attack. इतना ही नहीं एक और यूजर ने ट्वीट कर लिखा Indirectly, even Salman boytards have accepted the fact that Shushan Singh Rajput fans and nationalists have finished Salman's career. Antim will probably be his last film. Shushan Aura is mesmerizing. By God Antim. तो देखा आपने, लोग जम कर Salman पर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं. मुंबई में हुए आतंकी हमले और शुशान के निधन को लेकर लोग Salman को ट्रोल कर रहे हैं और उनकी फिल्म Antim को बॉयकॉट कर रहे हैं. बता दे कि Salman ने फिल्म Antim में सरदार का रोल ने बाया है. वहीं फिल्म में आयुश भी एहम किरदार में दिखाई दे रहे हैं. महेश मांजरेकर के डारेक्शन में बनी ये फिल्म एक्शन से लब्रेज है. यहां कुछ लोगों को ये फिल्म पसंद आ रही है. वहीं कुछ इसका सीधा सीधा बहिशकार कर रहे है. वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं. और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रही है हमारे साथ. जानने के लिए झाले सेफे लिए प्राइब के लिए लागों को जानने के लिए में अपना है.